करप्शन को लेकर Jammu Kashmir प्रशासन पहले ही ये कह चुका है कि किसी भी तरीके से करप्शन बर्दाश्त नहीं की जाएगी और Jammu Kashmir केंद्र शासित प्रदेश को करप्शन फ्री बनाने के लिए प्रयास जारी है और इसी के चलते जो है एक बड़ा कदम जो है वो उठाया गया है। एंटी करप्शन जो ब्यूरो है उसकी तरफ से Ganderbal से एक पटवारी को जो है वो पकड़ा गया है, जिसने इस पूरी ब्राइब की यानी कि रिश्वत की मांग की थी और अब उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। जिस तरीके से जो खबर सामने आ रही है, ये आपको बता दें कि Ganderbal के हथबुरा इलाका है और वहां पर ये पटवारी जो है वहां पर कार्यरत था, जिसने जो है ये मांग की थी पूरी पूरा काम करवाने के लिए और पचास हजार रुपए की ये मांग जो है वो की गई थी और कंप्लेनेंट की तरफ से जो है पूरी अगर बात की जाए तो उसने ये पूरी खबर जो है एंटी करप्शन ब्यूरो को दी और एक पूरा जाल जो है उसे पकड़ने के लिए बिछाया गया और जिसके बाद जो है इस पटवारी को गिरफ्तार करने में बड़ी कामयाबी मिल गई है। आपको बता दें कि ये एंटी करप्शन ब्यूरो जो है उसकी तरफ से Ganderbal में इस पटवारी को पकड़ा गया है। ये साफ संदेश जो है उन लोगों के लिए है Jammu Kashmir के अंदर जो लगातार जो है करप्शन को बढ़ावा देने की बात कर रहे हैं, करप्शन को किसी न किसी के तरीके से बढ़ा रहे हैं और रिश्वतखोरी जो कि अभी भी धड़ल्ले से कहीं ना कहीं चल रही है, उस रिश्वतखोरी को खत्म करने के लिए जो है ये काम किए जा रहे हैं। इस पटवारी का नाम जो है तारिक अहमद शाह बताया जा रहा है, जो कि Ganderbal के, मैंने आपको बताया कि पटवारी हल्का, जो कि पटवारी हल्का के तौर पर हथबूरा इलाके में जो है पोस्टेड था और जिसने ये एक व्यक्ति से जो है एक डिमांड की थी पचास हजार रुपए की उसका पूरा काम करवाने के लिए और उसके बाद जब उसने एंटी करप्शन ब्यूरो को इसकी जांच जानकारी दी तो पूरा एक जाल बिछाकर जो है इसको गिरफ्तार किया गया है। और आपको बता दें कि मौके से जो ये अमाउंट मांगी गई थी पचास हजार रुपया, ये भी रिकवर कर ली गई है और साथ ही साथ जो है उसे वहां पर विटनेस के साथ जो है गिरफ्तार किया गया है और अब इस पटवारी के खिलाफ जो है मामला दर्ज कर लिया गया है, एफआईआर दर्ज कर ली गई है। आपको बता दें कि प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट 1988 के तहत जो है उसकी सेक्शन सेवन के तहत उस पर मामला दर्ज कर लिया गया है। पटवारी को जो है अरेस्ट कर लिया गया है और अब उसे कस्टडी में ले लिया गया है। तो ये साफ संदेश उपराज्यपाल जो हैं Jammu Kashmir के मनोज सिन्हा, वो हर मंच से देते हुए नजर आते हैं कि किसी भी तरीके से जो ये लगातार करप्शन हो रही है Jammu Kashmir के अंदर, इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस करप्शन पर नकेल कसने के लिए कदम जो है वो उठाए जा रहे हैं और अभी अगर बात की जाए तो ये एक बड़ा कदम जो है वो उठाया गया है। हम लगातार देख रहे हैं कि एंटी करप्शन ब्यूरो जो है ऐसे रूसखोरों पर, यानी कि जो रूस आ, किसी न किसी तरीके से रिश्वत मांगते हुए नजर आते हैं, जो भी कोई ऑफिसर्स हैं, पटवारीज हैं या कोई भी आ, सरकारी दफ्तरों में कार्यरत जो भी एम्प्लॉयज हैं, अगर इस तरीके की रिश्वत मांगते हैं तो अब उनकी खैर नहीं है, क्योंकि ये पहले ही जो संदेश है उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हमने देखा है कि हर मंच से देते हुए नजर आते हैं और आज इसी संदेश के तहत जो है Ganderbal में एक बड़ी कार्रवाई करते हुए एंटी करप्शन ब्यूरो ने एक हल्का पटवारी को जो है वहां से गिरफ्तार किया है और मौके से जो डिमांड की गई थी, जो रिश्वत की डिमांड की गई थी पचास हजार रुपए की, वो भी वहां से जब्त कर ली गई है और अब मामला जो है वो दर्ज कर लिया गया है और उस पटवारी को कस्टडी में लेकर आगे की जो पूरी कार्रवाई है वो भी शुरू कर दी गई है। तो ये संदेश है Jammu Kashmir में रहने वाले हर एक व्यक्ति के लिए, साथ ही साथ Jammu Kashmir में काम करने वाले हर एक सरकारी एम्प्लॉय के लिए कि अब जिस तरीके से करप्शन जो है वो Jammu Kashmir में देखने को मिलती थी वो नहीं देखने को मिलेगी। करप्शन पर जो है लगातार नकेल कसी जा रही है, करप्शन पर जो वार है वो जारी है और उसी के तहत जो है इस तरीके की कार्रवाइयां जो है वो लगातार देखने को मिल रही है। ये एक मामला जो है इस समय Ganderbal से सामने आ रहा है, जहां पर आपको बता दें कि हतबुरा इलाका है, पटवारी हल्का जो है तारिक अहमद शाह जो है वहां पर पोस्टेड थे इसके, और उनकी तरफ से जो है एक व्यक्ति से आ, ब्राइब की यानी कि जो रिश्वत की मांग की गई पचास हजार रुपया, और इसके बाद जो है एंटी करप्शन ब्यूरो जो है सीबीआई का, उसने इन पर नकेल कस ली है और इन्हें अब गिरफ्तार कर मामले की जांच शुरू कर दी गई है। आगे इसमें और क्या-क्या नए मामलों के साथ साथ क्या चीजें खुलती हैं वो देखने वाला होगा। क्या इसमें और कोई अधिकारियों के नाम भी जो हैं वो सामने आ सकते हैं, ये एक बड़ा चीज का खुलासा इसमें होता है कि क्या ये पटवारी जो है अपनी गिरफ्तारी के बाद कुछ ऐसे और लोगों का नाम जो है वो सामने ला सकता है जो पूरे, अगर आप बात करें तो Jammu Kashmir प्रशासन का नाम जो है बदनाम करने में, डिपार्टमेंट्स का नाम बदनाम करने में जो है कहीं ना कहीं जुटे हों और करप्शन को जो है वो लगातार बढ़ावा दे रहे हों। इस अपडेट में बस इतना ही। जुड़े रहें The Earth News के साथ बाकी अपडेट्स के लिए।